नमस्कार जी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं रविकान्त त्रिपाठी, administrative officer, lecturer Hindi, Yug Nirman intermediate college Deoria खास देवरिया, आज आपके सामने हूं। और आज हमारा टॉपिक है यूपी बोर्ड कक्षा दसवीं से जो लोग भी पढ़ रहे हैं उनके लिए पाठ संख्या छः पद्य खंड से। पाठ संख्या छः पद्य खंड से महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखा हुआ दो गीत आज हमारे सामने हैं, एक सांध्य गीत से और एक नीरजा से। ये दोनों पुस्तकें महादेवी वर्मा की लिखी हुई हैं। छायावाद की प्रमुख स्तंभ माने जाने वाली महादेवी वर्मा, जिनका गद्य और पद्य दोनों पे समान अधिकार है। बहुत ही अच्छे कथा साहित्य भी इन्होंने लिखे हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे गीत भी इन्होंने लिखे हैं। आइए आज हम लोग इसको पढ़ेंगे। पढ़ने के पहले हम लोग शुरू करते हैं अपने वीडियो को। इसके पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आइए शुरू करेंगे बिना किसी तरह का कोई समय इन्वेस्ट किए। सबसे पहली कविता जो है हमारी हिमालय से। हिमालय की क्या खास बात है? हिमालय की खास बात यह है कि हिमालय को नगाधिराज कहते हैं। नगाधिराज यानी नग का तात्पर्य होता है पर्वत। पर्वतों का राजा है हिमालय। हिमालय की विशेषता में लिखा हुआ है यह गीत। गीत की क्या क्वालिटी होती है? गीत एक छंद है हमारे यहाँ। इस छंद में अंतिम पंक्ति जो है तुकबंदी की होती है, यानी प्रथम पंक्ति से हर स्टेंजा की यानी हर पैराग्राफ की अंतिम पंक्ति मैच करती है। आइए पढ़ते हैं, मेरे पास किताब है। वैसे मैं अपनी स्क्रीन पे वीडियो के साथ साथ जो कंटेंट होता मैं देता चलता हूं, लेकिन अगर आपके पास किताब होगी तो आपको अच्छा लगेगा, तो आप अपनी किताब अपने साथ रख लीजिए। मैं एक एक शब्द का अर्थ बताते हुए आपके साथ लेके चलूंगा। आइए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करते हुए आगे बढ़ेंगे। हिमालय से पहली कविता, हिमालय से। मैं रविकान्त त्रिपाठी आपके सामने। आप सभी का, जो लोग भी हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, चाहे जहां कहीं से भी बैठे हुए हैं, मैं यूपी ईस्ट के देवरिया जनपद से बिलोंग करता हूं। सभी का स्वागत है, सभी का अभिनंदन है। शुरू करते हैं हिमालय से। हे चिर महान, हे चिर महान, यह स्वर्ण रश्मि श्वेत भाल बरसा जाती रंगीन हास, सेली बनता है इंद्रधनुष परिमल मल मल जाता बतास, पर रागहीन तो हिम नधान, हे चिर महान, हे चिर महान। कहती है महादेवी वर्मा जी, हे चिर महान। चिर मतलब प्राचीन काल से। कितने प्राचीन काल से? अत्यंत ही, जिसके बारे में पता न हो कि कितने प्राचीन काल की बात कर रहे हैं, कहते हैं चिरकाल से, बहुत ही प्राचीन काल से जो महान है ऐसे हिमालय। संबोधन है हे चिर महान। ये चिर महान दोनों शब्द विशेषण हैं। चिर भी शब्द विशेषण में आया है, महानता वो भी विशेषण है, लेकिन दोनों विशेषण मिलकर संबोधित कर रहे हैं किसको? हिमालय को। कह रहे हे चिर महान हिमालय, यह स्वर्ण रश्मि छू श्वेत भाल बरसा जाती रंगीन हास। स्वर्ण रश्मि, रश्मि का मतलब होता है किरणें, रश्मि मतलब किरणें, कौन सी किरणें? स्वर्ण रश्मि, गोल्डन कलर की जो किरणें हैं, जो सोने की किरणें हैं। और किसका? छू श्वेत भाल, भाल का मतलब होता है माथा, भाल का मतलब मस्तक। तुम्हारा मस्तक छू करके ये जो सोने की जो किरणें हैं ना, यानी सूर्य की किरणें जब तुम्हारे ऊपर पड़ती हैं तो तुम्हारे माथा यानी तुम्हारे भाल, कैसा भाल? श्वेत, जो बर्फ की चोटियों से ढके होने की वजह से श्वेत है। हिमालय की चोटियां सदा सर्वदा बर्फ से ढकी रहती हैं। तो कहे तुम्हारा सफेद माथा छू करके यह गोल्डन कलर की या स्वर्ण कलर की किरणें बरसा जाती रंगीन हास, चारों तरफ रंगीन हंसी बरसा जाती हैं, चारों तरफ एक आनंद का वातावरण तैयार कर देती हैं। रंगीन हास बरसा जाती हैं का मतलब क्या हुआ? एक, एक आनंद का वातावरण चारों तरफ तैयार कर देती हैं। कहता है सेली बनता है इंद्रधनुष परिमल मलमल जाता बतास। इंद्रधनुष तुम्हारे लिए सेली का काम करता है। सेली का तात्पर्य होता है माला। सेली किसको कहते हैं? माला, जो गले में पहनते हैं। इंद्रधनुष कैसा होता है? उसी आकार का होता है, जैसे माला आर्क में होती है वैसे इंद्रधनुष। इंद्रधनुष की कल्पना कर लिया इन्होंने, कह रहे हैं कि इंद्रधनुष तुम्हारे लिए माला बन जाया करता है। हे हिमालय, इंद्रधनुष तुम्हारा माला है। और बतास, बतास यानी हवा, बतास किसको कहते हैं? हवा। परिमल मतलब सुगंध, सुगंधित हवा तुम्हारे यहां से निकलती है, क्योंकि हिमालय पर्वत से निकलने वाली हवा को मलय हवा कहते हैं। वहां मलय पर्वत है, मलय पर्वत से निकलने वाली हवा मलयज कहलाती है। तो हिमालय के पास इतनी ज़्यादा दुर्लभ ऐसे ऐसे वृक्ष, ऐसे ऐसे औषधीय पौधे हैं ना कि उस स्तर पर से निकलने वाली सारी हवा बहुत ही सुगंधित और बहुत ही दैवी औषधीय होती है। वही कह रही है महादेवी वर्मा कि तुम्हारे लिए तो इंद्रधनुष जो है माला का काम करता है, तुम्हारी सुंदरता को बढ़ाता है। और हवा, हवा तो वहां से परिमल, परिमल किसे कहते हैं? सुगंधित द्रव्य, यानी परिमल को मल मल जाती है, यानी परिमल का लेप कर देती है, यानी सुगंध का वर्षा करती है, वहां से सुगंध लेकर के चलती है। लेकिन हे हिमालय, फिर भी तू रागहीन है। राग का मतलब क्या होता है? राग का मतलब होता है अनुराग, प्रेम, आकर्षण, मोह, माया। लेकिन तू मोह माया के बंधनों से विमुक्त है, तुम्हारे अंदर राग नहीं है, तुम्हारे अंदर मोह नहीं है, तू हिम निधान है, तू बर्फ की सामग्री है। निधान का मतलब होता है केंद्र, खान, भंडार। तू बर्फ का भंडार, एकदम रागहीन है, तुम किसी भी महत्वाकांक्षा से ऊपर हो हिमालय, तुम साधारण नहीं हो। आगे कहती हैं, नभ में गर्वित झुकता न शीस पर अंक लिए है दीन छार, मन गल जाता नत विश्व देख तन सह लेता है कुलिश भार। कितने मृदु कितने कठिन प्राण, कितने मृदु कितने कठिन प्राण, हे चिर महान हे चिर महान।
कहती हैं महादेवी वर्मा अगले स्टेंजा में, नभ में गर्वित झुकता नसीस पर अंक लिए है दीन छार। अंक का मतलब होता है गोद, अंक का मतलब गोद। हिमालय के केंद्र में, यानी जो पर्वत की चोटियां दिख रही ना, उन चोटियों के अंदर क्षार तत्व भरा हुआ है। क्षार तत्व का मतलब क्या हो गया? उसमें बहुत सारे अशुद्धियां भरी हुई हैं, ऐसी चीजें जो नकारात्मक अर्थ भी दे सकती हैं। यहां पे क्षार का सीधे सीधे तात्पर्य यह है कि सब चीज वहां पे केवल मंगलकारी ही नहीं है, कुछ ऐसी चीजें भी हैं जो अशोभनीय हैं। कौन सी चीजें अशोभनीय हो सकती हैं? वहां पे अगर हमको हर चीज अच्छी मिल रही है, मैंने पहले भी कहा कि वृक्षों के पास औषधियां हैं, वहां पे नदियां हैं, वहां पे झरने हैं, वहां पे जल है, वहां पे अच्छी अच्छी झीलें हैं, वहां पे बर्फ है, सब कुछ है, लेकिन उसके केंद्र बिंदु में सल्फर भी है, उसके केंद्र बिंदु में अमोनिया भी हो सकती है, उसके केंद्र बिंदु में यूरिया भी हो सकती है। ऐसे बहुत सारे केमिकल भी अंदर हैं जो हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। कह रहे हैं पर अंक लिए है दीन छार, लेकिन तुम्हारे हृदय के अंदर ना सब कुछ उतना ही अच्छा नहीं है जितना अच्छा बाहर से दिखाई देता है। लेकिन फिर भी हे हिमालय, तुम्हारा शीश गर्वित है, पूरे संसार में कहीं तुम्हारा शीश झुकता नहीं है। तुम्हारा शीश सर्वोच्च रहता है, यानी तुम्हारे अंदर कभी भी झुकने की कला नहीं आई, तुम हमेशा सीना उठा करके चरित्र के साथ ऊंचे रहते हो। हे हिमालय, तुम्हारा चरित्र सदा सर्वदा ऊंचा रहता है, तुम्हारा चरित्र कभी झुकने नहीं पाया, भले ही तुम्हारे अंदर हर तरह की चीजें पाई जाती हैं। मन गल जाता नत विश्व देख तन सह लेता है कुलिश भार। कुलिश का मतलब होता है वज्र, कुलिश मतलब वज्र। तुम्हारा जो तन है हिमालय, तुम्हारा तन कुलिश के भार को सह लेता है, यानी कितना भी कठिन भार, कितना भी बड़ा दायित्व, कितनी भी बड़ी जिम्मेदारी तुमको दे दी जाए ना, तुम्हारा शरीर उसको सह लेता है। और तुम्हारे सामने पूरे विश्व को झुका हुआ देख करके मेरा मन द्रवित हो जाता है, गल जाता है, मेरा मन प्रभावित हो जाता है यह देख करके कि पूरा विश्व तुम्हारे सामने नतमस्तक है, तुम पूरे विश्व के सामने माथा ऊंचा करके खड़े हो। ऐसा देख करके मेरा मन द्रवित हो जाता है। कहते हैं कितने मृदु कितने कठिन प्राण, तुम कितने मुलायम हो और अंदर से कितने मजबूत हो। प्राण का मतलब होता है अंतरात्मा। अंदर से कितने कठिन कितने मजबूत हो और ऊपर से कितने मुलायम हो। मुलायम किस अर्थ में? मुलायम इस अर्थ में कि हमें जो चाहिए होता है, मीठे मीठे फल, अच्छा अच्छा जल नदियों के माध्यम से, झरनों के माध्यम से, प्राकृतिक सुंदरता, औषधियां, इतनी सुंदर सुंदर मलयज हवा, ये सब कुछ तुम हमको देने वाले हो। और उसके बैकअप में देखा जाए, उसके पीछे देखा जाए कितनी मजबूत चट्टानों के साथ तुम खड़े हो। हे हिमालय, तुम बहुत महान हो, तुम साधारण नहीं हो। अगला स्टेंजा कहता है, टूटी है तेरी कब समाधि संझा लौटे शतहार हार, बह चला दृगों से किंतु नीर सुनकर जलते कण की पुकार, सुख से विरक्त दुख में समान है चिरंधान है चिर महान।
सुख से विरक्त दुख में समान है चिर महान, है चिर महान। कह रही है महादेवी वर्मा, टूटी है तेरी कब समाधि झंझा लौटे शतहार हार। तेरी समाधि कब टूटी है? बहुत सारे झंझावात आए, सौ झंझावात, शत शत का तात्पर्य होता है सौ सौ से अधिक झंझावात आए और तुमसे टकरा करके हार गए। झंझावात मतलब तेज आंधी वाली हवाएं, यानी समस्याएं, परेशानियां, परेशानियों के प्रतीक रूप में लिया है झंझावात को। झंझा लौटे शत हार हार, सौ से ज्यादा यानी सैकड़ों आंधियां, यानी सैकड़ों विपत्तियां, सैकड़ों परेशानियां, बड़े बड़े तूफान आए और तुमसे टकरा करके लौट गए, लेकिन तुम्हारी समाधि नहीं टूटी, अर्थात तुम हिले नहीं, तुम अचल अपने स्थान पर मजबूती के साथ खड़े रहे। और कहते हैं बह चला दृगों से किंतु नीर सुनकर जलते कण की पुकार। ये तो तुम्हारी मजबूती है कि कितने भी तेज तूफान आए हो, कितनी भी तेज हवाएं चली हो, कितनी भी विपत्ति आई हो, लेकिन तुम अपनी समाधि से डिगे नहीं, अर्थात तुम अचल खड़े रहे, तुम हिले नहीं। लेकिन दूसरा पक्ष क्या कहता है, जैसे ही जलते कण की पुकार तुमने सुनी, जैसे इस जलती हुई धरती को तुमने सुना, तुम्हारे नेत्रों से जल बह निकला। बह चला दृगों से किंतु नीर, दृग मतलब होता है आंखें, तुम्हारी आंखों से जल बहा, यानी तुम्हारे यहां से नदियां फूट पड़ी, वह नदियां आकर के पूरे संसार को पुष्पित और पल्लवित कर दी। गंगा नदी हिमालय से ही निकलती है, गोमुख से, गंगोत्री से, और ऐसी तमाम सारी नदियां तुम्हारे स्तर से निकल पड़ी। तो वही कहा कि बह चला दृगों से किंतु नीर सुनकर जलते कण की पुकार, जैसे ही जलती हुई धरती की पुकार तुमने सुनी ना, तुम्हारे नेत्रों से जल बहा, यानी तुम बहुत मुलायम भी हो, यानी मानवता की सेवा के लिए तुम्हारी आंखों से ऐसा जल बहा जो मानवता नदियों के रूप में सेवा कर रहा है, और तुम इतने मजबूत भी हो कि बड़े से बड़ी विपत्तियां तुमसे टकरा के लौट गई, लेकिन तुम्हारा बाल बांका नहीं हुआ। दोनों चीजें हैं तुम्हारे अंदर, तुम मजबूत भी हो और तुम कोमल भी हो। सुख से विरक्त दुख में समान, सुख से विरक्त यानी तुमको अगर सुख मिल गया तो कोई मतलब नहीं है, और अगर दुख भी आ गया तो भी कोई बात नहीं है। माने सुख में और दुख में दोनों परिस्थितियों में तुम समान रहने वाले हे हिमालय, तुम अत्यंत महान हो और तुम कभी भी महान रहोगे। और अंतिम स्टेंजा इसका कहता है, मेरे जीवन का आज मूक तेरी छाया से हो मिलाप, मेरे जीवन का आज मूक तेरी छाया से हो मिलाप, तन तेरी साधक था छूले मन ले करुणा की थाह नाप, उर में पावस दृग में बिहान हे चिर महान, हे चिर महान। स्वयं की तुलना करती हैं महादेवी वर्मा हिमालय से, कहती हैं कि मुझे तुम्हारे जैसा बनना है, तुम मेरे जीवन के आदर्श बन सकते हो, जैसे तुम हो वैसे अगर मैं बन जाऊं तो कितना अच्छा हो जाता है। तो कैसे बनना पड़ेगा? तो कह रही है मेरे जीवन का आज मूक तेरी छाया से हो मिलाप, मेरे जीवन का जो उद्देश्य है ना उसका तुम्हारी छाया से मिलाप हो जाए। छाया का तात्पर्य यह है तुम्हारे प्रभाव से, तुम्हारे चरित्र से, तुम्हारे आचरण से उसका मिलाप हो जाए। मेरे जीवन का तुम्हारी छाया यानी तुम्हारी आभा, तुम्हारा जो चरित्र, तुम्हारा जो आचरण है ना, उससे मिलाप हो जाए। कैसा मिलाप? मूक मिलाप हो जाए, कहना न पड़े, कहना न पड़े, अंतरात्मा अंतरात्मा से मिलाप कर ले, मैं तुम्हारे जैसी बन जाऊं।
कैसे बनूँगी मैं? तो आगे वाली पंक्तियाँ कहती है, तन तेरी साधकता छूले। तुमने जो साधकता अपनाई है ना, साधकता का मतलब तुमने जो श्रम किया है, तुमने जो परिश्रम किया है और जो तुमने अपने अंदर मजबूती पाई है ना, वह मजबूती मेरा भी शरीर पाले। तन तेरी साधकता, जो तूने साधना करके जो अपने अंदर मजबूती लाई है ना, वह साधना मेरा शरीर पा जाए, यानी मैं तुम्हारे जैसी ही मजबूत बन जाऊँ। और मन ले करुणा की थाह नाप, और तुम्हारे करुणा की जो थाह है ना, तुम्हारे करुणा की जो सीमा है ना, वह सीमा मेरा मन नाप ले, अर्थात मेरा मन भी उस सीमा तक पहुँच जाए जिस सीमा तक तुम्हारी करुणा है। करुणा की थाह नापने का मतलब होता है कि करुणा तुम्हारी जहाँ तक है वहाँ तक मैं पहुँच जाऊँ, अर्थात मेरा मन भी उस करुणा को प्राप्त कर ले जो करुणा तुम्हारे अंदर है। और अंतिम पंक्ति कहती है, उर में पावस दृग में बिहान। उर में क्या है? पावस। पावस क्या है? जाड़ा। पावस यानी जाड़ा, यानी हृदय में क्या है? हृदय में संकोच, दबाव, इकट्ठा करने की प्रवृत्ति। और दृग में बिहान। बिहान का मतलब नया सवेरा सृजन करने की क्षमता, यानी हृदय में करुणा हो और आँखों में नवीन सृजन की संभावना हो। अगर ऐसा हो जाए तो मैं तुम्हारे जैसा बनना चाहती हूँ। हे हिमालय, तुम चिरकाल से महान हो, तुम भविष्य काल में भी महान रहोगे, तुम्हारी महानता को कोई आंच नहीं आ सकती, तुम्हारी महा तुम्हारी महानता पे कोई एक उंगली नहीं उठ सकती। हे हिमालय, तुम अत्यंत ही महान हो। तो ये था गीत हिमालय से। अगली बार में हम लोग पढ़ेंगे वर्षा सुंदरी के प्रति, तब तक इसी तैयारी कर लीजिए। वैसे मेरी जानकारी में वर्षा सुंदरी के प्रति शायद इस वर्ष सन 2020-21 में सिलेबस से हटा दिया गया है कोरोना महामारी की वजह से, लेकिन हम लोग वीडियो बनाएँगे, आप लोग उसको पढ़ लेंगे, क्योंकि सिलेबस से हटा है, जीवन से नहीं हटा है। तो जल्दी ही मैं अगला वीडियो वर्षा सुंदरी के प्रति लेके आपके सामने आऊँगा। तब तक हिमालय से की तैयारी कर लीजिए, इसकी व्याख्या कर लीजिएगा, काव्य सौंदर्य कर लीजिएगा। दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं उसका जवाब दूंगा। तो आप मेरे साथ थे रविकान्त मणि त्रिपाठी, मैं यूपीएस देवरिया से हूँ, युग निर्माण इंटरमीडिएट कॉलेज का मैं हिंदी का लेक्चरर हूँ। और जहाँ कहीं दिक्कत आती है कमेंट करिएगा, मैं जवाब दूंगा। चलते चलते फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो लोग भी हमारे इस सेशन में बाद में जुड़े हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। और जो लोग हमारे चैनल पर हमेशा आते रहते हैं उनसे तो बताना नहीं है, हमारे वीडियो को अच्छा लगता हो तो लाइक जरूर कर लीजिएगा। मैं हमेशा आपके साथ हूँ। आइए चलते हैं, तैयारी करते हैं अगले वीडियो की। आप लोग इसको लिख लीजिए और मिलते हैं जल्दी ही। नमस्कार, सत श्री अकाल, जय।